गुड मॉर्निंग। आज के इस लेक्चर में आप सबका वेलकम है। हमने पिछले लेक्चर में सम ऑफ एन टर्म्स के बारे में किया था, अब उसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस मैं लेकर आई हूँ। इससे हम और प्रैक्टिस करेंगे। क्या है, फॉर्मूला वही लगेगा पर क्वेश्चंस की फॉर्म डिफरेंट है। क्या है देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, कहता है show that A one A two A three dash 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 A N form an A P where A N is equals to three plus four N, also find sum of first fifteen terms. मतलब उन्हें हम उसने हमें क्या दिया है क्वेश्चन में, एनथ टर्म दी हुई है थ्री प्लस फोर एन, ठीक है। कहता पहले A one A two A three मतलब first term second term third term, ये टर्म्स पता कीजिए, फिर चेक कीजिए कि वो AP बनाते हैं। अगर AP बनती है तो कहता है पहली पंद्रह टर्म्स का सम भी पता करना है। तो पहले पहली फर्स्ट सेकंड थर्ड टर्म्स पता करने के लिए एन को क्या भरेंगे, वन टू थ्री ये चीज़ें भरेंगे। तो चलिए एन को वन भरा, वन, जहां जहां पे एन है वहां वहां पे मैं कितना लिखूंगी, वन, थ्री वैसे ही प्लस फोर एन साथ है तो वन, तो कितना हो गया थ्री प्लस फोर वन ज़ा फोर, तो कितना हो गया सेवन, ठीक है। अब ए टू की बारी है तो जहां जहां पे एन है वहां वहां पे क्या भरूंगी, टू, तो कितना हो गया थ्री प्लस फोर टू का एट, एट और थ्री कितने हो गए इलेवन। अब इसी तरह ए थ्री की बारी है, जहां जहां पे एन है वहां वहां पे मैं क्या लिखूंगी, थ्री लिखूंगी, तो सिर्फ एन फोर के साथ है तो वहां पे थ्री लिख दिया, थ्री प्लस फोर थ्री का ट्वेल्व, बारह और तीन कितने हो गए पंद्रह, ये हो गया। अब हमने तीन रकमें निकाली, सात ग्यारह पंद्रह, तो मेरे पास क्या आ गई, सीरीज आ गई मेरे पास सेवन इलेवन फिफ्टीन, यही आ गई, आगे और भी रकमें होंगी। अब हमने देखना है कि ये AP है कि नहीं, तो AP के लिए हम डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस निकालते हैं। तो A two minus A one कितना हुआ, इलेवन माइनस सेवन, अलग अलग निशान है, माइनस किए फोर, फिर A three minus A two मतलब फिफ्टीन माइनस इलेवन फोर, तो सारा कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है, तो इसका मतलब A one seven eleven fifteen क्या है, रिक्वायर्ड AP है, ठीक है। ये हो गए। अब लास्ट हिस्सा क्या है, also find sum of first fifteen terms. तो अब हमने इसका फिफ्टीन पहली पंद्रह रकमों का सम पता करना है, ठीक है। ए कितना है, सेवन है, डी कितना है हमने यहाँ पे निकाला ही है, फोर है, और एन कितना है, कितनी टर्म्स है, फिफ्टीन है। तो जी मैंने पहले भी बताया था एन का टिप कि जिसके पीछे टर्म्स लिखा होगा वो रकम एन होगी, तो इसका मतलब एन पंद्रह। अब फॉर्मूला लगाएंगे सम का, एस एन बराबर N by two, two A plus N minus one into D, यही था फॉर्मूला।
एक हमारे पास एल लास्ट टर्म वाला फॉर्मूला था, पर यहाँ पे हमें लास्ट टर्म दी नहीं हुई तो इसलिए हमने ये फॉर्मूला लगाया, ठीक है। तो एन की जगह पंद्रह बाय टू, यहाँ पे भी फिफ्टीन बराबर टू इंटू ए कितना है सेवन प्लस एन कितना है पंद्रह माइनस वन, डी कितना है फोर, ठीक है। अब पंद्रह को टू के टेबल पे डिवाइड नहीं होता, वैसे का वैसे ही टू सेवन ज़ा फोर्टीन प्लस फोर्टीन, फिफ्टीन में से वन गए फोर्टीन इंटू फोर ये आ गया, आ गए फिफ्टीन बाई टू, फोर्टीन वैसे का वैसे, फोर्टीन फोर ज़ा कितना होता है मेरे पास, मैं मल्टीप्लाई करती हूँ, फोर्टीन फोर ज़ा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर वन ज़ा फोर और वन फाइव, तो फिफ्टी सिक्स आ गया। अब फिफ्टी सिक्स और फोर्टीन सेम साइन है तो ऐड करूँगी, कितना आएगा फोर्टीन प्लस फिफ्टी सिक्स कितना हुआ मेरे पास सेवेंटी हो गए। तो अब सेवेंटी टू के टेबल पे डिवाइड होता है, टू वन ज़ा टू कितने पे डिवाइड होता है थर्टी फाइव पे, ठीक है। थर्टी फाइव को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया फाइव ट्वेंटी फाइव आ गया। तो इसका मतलब पहले इस, अब इस क्वेश्चन में आपने देखा तीन क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन था A one A two A three पता करना, एनथ टर्म हमें दी हुई थी। फिर उसके बाद उसको प्रूव करना कि वो AP है। थर्ड पार्ट था कि सम पता करना, ठीक है। तो है ना इजी, देखने में लगता है हाय पता नहीं क्या बड़ा क्वेश्चन आ गया, पर एक्चुअल में अगर हमें समझ आ जाए तो बहुत इजी है। गिनती चुनती के वही तीन फॉर्मूले यूज करने हैं, एस एन के दो और एक टी एन का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कहता find sum of first twenty two terms of an AP. कहता है AP की पहली बाईस रकमों का सम पता करना है, जिसमें डी दिया हुआ है सेवन और क्या दिया कहता है ट्वेंटी सेकेंड टर्म, मतलब एक AP में बाईस रकमें हैं और उनका सम पता करना है, और जो बाईसवीं रकम है वो क्या दिया है वन फोर्टी नाइन। अब हमें इस एस एन के फॉर्मूले के लिए हमें एक तो एन चाहिए, एक ए चाहिए, एक डी चाहिए, यही चाहिए। एन भी है डी भी है, पर ए तो नहीं है। उसकी बजाय क्या दिया हमें लास्ट रकम दी हुई है, तो इसका मतलब यहाँ पे हम लास्ट रकम वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, वो क्या है N by two A plus L, यही फॉर्मूला होता है। अब इसके लिए भी हमें एन दिया हुआ है, ए नहीं दी हुई, एस एन दी, एस एन भी नहीं दिया, एल दिया है, इसके लिए भी हमें ये दो चीजें नहीं दी, तो इसका मतलब इनमें से एक तो निकालनी पड़ेगी। एस एन पता करना है, इसका मतलब ए तो पता खुद करना पड़ेगा। उसके लिए अब एस एन वाला फॉर्मूला यहाँ पे अभी नहीं सेट बन रहा, तो अब कौन सा फॉर्मूला बचा टी एन का, तो इसका मतलब मैं टी एन वाला फॉर्मूला लगाऊंगी। लगाकर करना कहाँ पे है, मुझे उसने कहा है twenty second term is one forty nine, तो इसका मतलब टी एन की जगह वन फोर्टी नाइन, टर्म के पहले ट्वेंटी टू है, इस, इसका मतलब एन की जगह मैं क्या लिखूंगी ट्वेंटी टू माइनस वन, डी कितना दिया है सेवन, ए नहीं दिया तो वैसे का वैसे लिख दिया, ठीक है। ए प्लस ट्वेंटी टू में से वन गए ट्वेंटी वन इंटू सेवन, तो one forty nine is equal to A plus twenty one को सेवन से मल्टीप्लाई किया वन फोर्टी सेवन। अब ये इस तरफ आएगा तो इसका निशान बदल देंगे, तो माइनस का आ गया, दोनों के अलग अलग निशान है, माइनस के एक वन फोर्टी नाइन में से one forty seven multiply minus के तो कितना आ गया टू, तो ए कितना आ गया टू। अब ए आ गया मेरे पास। अब मैंने फॉर्मूला कौन सा लगाना है, एस एन बराबर N by two A plus L, यही है। अब इसमें एन मेरे पास कितनी टर्म्स का पता करना है, ट्वेंटी टू। ए कितना मैंने फाइंड आउट कर लिया टू, एल डी कितना दिया हुआ है मुझे सेवन, डी तो चाहिए नहीं इसमें, ठीक है। एल कितना मैंने दिया, उन्होंने क्या ट्वेंटी सेकेंड टर्म, बाईस रकमों का पता करना है और बाईसवीं रकम वन फोर्टी नाइन है, इसका मतलब ये लास्ट टर्म हो गई, तो एल कितना दिया है वन फोर्टी नाइन, तो इसमें भरने लगे हैं। तो चलिए अब एन की जगह एस ट्वेंटी टू बराबर twenty two by two, A कितना है टू प्लस वन फोर्टी नाइन, यही आ गया, ठीक है। तो ये टू के टेबल पे कट किया इलेवन, तो एस ट्वेंटी टू आ गया मेरे पास eleven, two plus one forty nine कितना हो गया वन फिफ्टी वन। अब वन फिफ्टी वन को इलेवन से मल्टीप्लाई कीजिए, चाहे तो आप वैसे कर लीजिए, चाहे इसका एक ट्रिक है, इलेवन से मल्टीप्लाई का एक ट्रिक है। क्या ट्रिक है कि आपने पेयर्स में ऐड करना है, पहली रकम वैसे ही लिख देनी है, मतलब पहली र... इसके आगे जीरो और इसके पीछे जीरो, आगे जीरो और पीछे जीरो लगा के ना, फिर टू टू को ऐड करो, वन और जीरो वन, फिर वन और फाइव सिक्स, फिर फाइव और वन सिक्स, फिर ये वन और जीरो वन, तो ये आंसर होगा इसका। आप वैसे सिंपल मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, यही आंसर आएगा। तो इसका मतलब ट्वेंटी टू टर्म्स का सम कितना आ गया सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटी वन, तो ये आंसर आ गया, है ना इजी। तो चलिए अब और भी कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है मेरे पास, कहता find sum of first 51 terms of AP. AP की पहली इक्वंजा टर्म्स का सम पता कीजिए, whose second and third term are 14 and 18। कहता है जिसकी दूसरी और तीसरी रकमें दी हुई हैं चौदह एंड अठारह। अगर आपको याद हो तो ये क्वेश्चन हमने टीएन में भी किया था कि हमें दूसरी और तीसरी रकमें दी होती थी और कोई और रकम पता करने को कहते थे। अब यहाँ पे रकमें दी हुई है, अब हमें पता क्या करना है सम, तो सेम वैसे ही करेंगे। पहले टीएन के लिए हमें सेकंड टर्म दी है, सेकंड टर्म कितनी है फोर्टीन, और उसी तरह थर्ड टर्म कितनी है मेरे पास एटीन है। तो सेकंड टर्म क्या होती है ए प्लस डी होती है फोर्टीन, ये ए प्लस टू डी होती है एटीन, ठीक है। अब चाहे ये Linear equation हो गया, तो चाहे elimination method, graphical method, substitution method, cross multiply, कोई भी मेथड लगा के ए और डी की वैल्यू निकालेंगे। मैं एलिमिनेशन मेथड लगाऊंगी तो ए प्लस टू डी बराबर एटीन, ए प्लस डी बराबर फोर्टीन, ए ए के कॉफिशिएंट सेम है, साइन चेंज कर दिए मैंने, ठीक है। अब ये ए कैंसिल हो गए, टू डी में से वन डी गया वन डी, एटीन में से फोर गया फोर, तो डी मेरा कितना आ गया फोर। अब इस डी को किसी में भी भर देती हूँ, मान लीजिए मैं इसमें भरने लगी हूँ, ए प्लस फोर बराबर फोर्टीन। अब फोर दूसरी तरफ जाएगा तो निशान बदल जाएगा, माइनस का हो गया तो ए कितना आ गया मेरे पास टेन। अब ए टेन आ गया, डी कितना आ गया फोर, ठीक है। एन कितना है फिफ्टी वन। तो अब मैं पता कर सकती हूँ एस एन का formula N by two, two A plus N minus one into D. N fifty one है, टर्म्स के पहले फिफ्टी वन है तो इसका मतलब एन क्या है फिफ्टी वन बराबर फिफ्टी वन बाय टू, ए कितना है मेरे पास ten plus fifty one minus one, D कितना है मेरे पास फोर। ये पता किया है। फिफ्टी वन टू के टेबल पे कट नहीं होता वैसे का वैसे, टू टेन ज़ा ट्वेंटी प्लस फिफ्टी वन में से वन गए फिफ्टी इंटू फोर आ गया, आगे fifty one by two into twenty plus fifty four ज़ा, अब जीरो को छोड़ दीजिए, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, पीछे एक जीरो और लगा दी। अब फिफ्टी वन बाय टू ये दोनों को ऐड किया कितना आ गया टू ट्वेंटी। अब ये फिफ्टी वन तो टू के टेबल पे डिवाइड नहीं होता, पर ये तो होता है ना, तो इसको कट करें, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू और पीछे जीरो। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करना है तो वही जीरो पहले वैसे कि वैसे। मैंने क्या कहा था, जिस रकम को मल्टीप्लाई करना है उसके आगे पीछे एक जीरो लगा देनी है, ठीक है। अब इनको वन जीरो वन ऐड करना है, एक और जीरो जोड़े एक, फिर एक और पाँच को जोड़ा छः, फिर पाँच और जीरो को जोड़ा पाँच, तो आंसर कितना आ गया फाइव सिक्सटी वन। तो इसका मतलब इक्वंजा रकमों का सम कितना आ गया फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड and ten. तो ये आंसर आ गया, ठीक है। अब एक लास्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी देख लीजिए। क्या कहता है, कहता how many terms of AP, AP क्या दी है nine seventeen twenty five must be taken, must be taken to give a sum of, to give a sum of six thirty six. क्या है कहता, अब उसने how many terms, इसका मतलब ये सीधे ही क्लियर कट पता चल रहा है कि एन पता करना है। तो क्या AP दी है, AP क्या है नाइन सेवनटीन ट्वेंटी फाइव है, ये है, इसका मतलब ए नाइन हो गया, डी क्या है सेवनटीन में से नाइन गए कितना हो गया एट, ठीक है। अब सम दिया हुआ है, कितना दिया है सिक्स थर्टी सिक्स, ठीक है। तो अब उसने कहा हमें एन पता कीजिए। अब हमें सिम तीन चीजें दी हुई हैं तो हम फॉर्मूला लगाएंगे। सिंपल ये देखने में लग रहा है, पर आप देखोगे आगे जाके कि कुछ कॉम्प्लिकेशंस है। कैसे, ये रहा, ठीक है। अब एन मैंने कितना पता करना है, एस एन की जगह six thirty six, N by two, ए कितना है नाइन प्लस ये पता करना है, डी कितना है एट, ठीक है। अब ये टू उधर जाएगा, ऊपर जाएगा, ठीक है, एन वैसे का वैसे नाइन टू ज़ा एटीन प्लस, अब ये एन तो है ही नहीं लेकिन एटीन है ना, अब इसको ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करूंगी, एट एन ज़ा eight plus minus minus eight one ज़ा एट, ठीक है। अब ये मेरे पास कितना आ गया ट्वेल्व सेवेंटी टू बराबर एन। अब ये दोनों अलग अलग निशान है तो माइनस करूंगी टेन प्लस एट एन आ गया, ये आ गया। अब एक एन बाहर एक अंदर, इसका मतलब इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर नंबर होता है तो हम नीचे ले जाते हैं, पर अब ये तो एन है तो एन तो इधर जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमें, इसलिए हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो कैसे, ट्वेल्व सेवेंटी टू बराबर टेन एन ज़ा ten n plus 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 eight, वैसे एन को एन से मल्टीप्लाई किया, जैसे हम एक्स को एक्स से करते हैं तो एक्स वैसे का वैसे इनकी पावर्स ऐड करते हैं ना, उसी तरह एन को एन से मल्टीप्लाई किया, इसकी पावर्स टू। अब इसको इधर लेके जाऊंगी तो eight n square plus ten n minus twelve seventy two बराबर जीरो आ गया। अब देखिए आपकी ये सारी रकमें टू के टेबल पे डिवाइड हो रही है ना, तो मैं करने लगी हूँ टू के टेबल पे डिवाइड, ठीक है, इसको ऐसे ऐसे कर दिया, फोर एन स्क्वायर प्लस टू के टेबल पे five n minus six thirty six आ जाएगा। अब आगे ये टू के टेबल पे सारी डिवाइड होती हैं, नहीं, ये होता है ये भी होता है, पर फाइव नहीं होता ना, तो अब हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते। आप इसी तरह भी सॉल्व करेंगे तो भी ठीक है, इससे सिंप्लीफाई हो जाता है तो हमें कैलकुलेशंस करने में इजी हो जाता है, ठीक है। तो अब आप देखो हमारे पास क्या आ गई इक्वेशन क्वाड्रेटिक, ये आ गई four n square plus five n minus six thirty six zero. अब अगर आपको याद हो तो हमने इस चैप्टर से पहले Quadratic equations वाला चैप्टर किया था, उसमें हमने इस Quadratic equation को तीन मेथड से सॉल्व किया था, एक फैक्टराइजेशन, एक बाय कंप्लीटिंग द स्क्वायर्स, एक क्वाड्रेटिक फॉर्मूला किया था ना। आप उसमें से कोई भी फॉर्मूला लगा के एन की वैल्यू निकाल सकते हैं। मैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाने लगी हूँ, ए की वैल्यू फोर, बी की वैल्यू फाइव और सी की वैल्यू कितना है माइनस सिक्स थर्टी सिक्स, तो डी बराबर b square minus four a c आ गया। बी कितना है फाइव की power two minus four into four into minus six thirty six आ गया, तो फाइव फाइव ज़ा twenty five minus minus plus four four ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन को सिक्स थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो आंसर आएगा मेरे पास वन जीरो टू जीरो वन। अब इन दोनों को ऐड करें तो मेरे sorry one zero one seven six आएगा। इन सबको ऐड करें तो आंसर आ गया मेरे पास वन जीरो टू जीरो वन। ये मुझे कैसे पता है, मैंने कैलकुलेशंस प्रैक्टिस की हुई है इसलिए मुझे याद है, आपको भी प्रैक्टिस से आ जाएगा, ठीक है। ये कोई बहुत डिफिकल्ट काम नहीं है, जब आप सम्स की प्रैक्टिस करोगे ना तो खुद ब खुद चीज़ें मल्टीप्लिकेशन याद रह जाती है, ठीक है। अब आगे एन बराबर minus b plus minus under root d by two है, यही था, minus b five plus minus d कितना है one zero two zero one divided by two into four माइनस फाइव प्लस माइनस, अब इसका अंडर रूट कितने किसके बराबर होता है, इसका अंडर रूट होता है वन जीरो वन के बराबर, ठीक है। फोर टू का एट, अब एक बार प्लस के साथ एक बार माइनस के साथ लेंगे हम, तो ये रहा माइनस वाला लिया तो वो तो हमें रिजेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि एन किसके बराबर आ जाएगा, माइनस। मतलब कभी हम कोई चीज कह सकते हैं कि माइनस दस दिन हुए थे, माइनस में कभी भी दिनों को नहीं गिना जाता, तो एन तो हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ डेज है ना, नंबर ऑफ टर्म्स है, गिनती के लिए है ना, तो हम इसको रिजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब दोनों को अलग अलग निशान है, माइनस किया तो कितना आ गया 96, उसको 8 से कट किया तो कितना आ गया मेरे पास 12। तो इसका मतलब कितनी नंबर ऑफ टर्म्स है यहाँ पे 12, कितनी टर्म्स हैं 12। इसका मतलब इस AP में कितनी टर्म्स हैं 12, तो ये हमें पता करना था। तो देखा आपने, कई बार हमें ये क्वेश्चंस देखने में डिफिकल्ट लगते हैं, इजी होते हैं, ये भी इजी है पर कैलकुलेशंस और लेंथ ही ज्यादा है, है ना। और एक बात और आपने देखा कि जो हम पढ़ रहे हैं वो आगे काम आ रहा है। जैसे यहाँ पे हमें जो हमने Linear equations का मेथड्स के वो यहाँ पे काम आ रहे हैं, उसी तरह Quadratic equations भी यहाँ पे काम आ रही हैं। इसलिए ये नहीं हम कह सकते कि अगर एक चैप्टर पढ़ लिया तो उसका काम खत्म, आगे उनकी प्रैक्टिकेबिलिटी है, ठीक है। अब आपने ये आपके chapter 5 की थर्ड एक्सरसाइज है 5.3, उसमें इससे और भी रिलेटेड क्वेश्चंस आप उनकी प्रैक्टिस कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहा तो आप कमेंट में बता सकते हैं। Till then thank you, have a nice day.